ये देखते हैं आज किसका रिक्वेस्ट है। तो <clears throat> यह रेणु बालाजी का रिक्वेस्ट है, पंद्रह दिसंबर नाइनटीन एटी सेवन। आइए इनका चार्ट बनाया जाए। तो ये डिटेल है इनका, आइए इनका चार्ट देखते हैं। रेणु बालाजी का नौ दस, ठीक है। अब डिग्री देख लेते हैं पहले। जब किसी का birth time नहीं करेक्ट हो तो हमेशा डिग्री पे ध्यान देना पड़ता है। यहाँ बाईस डिग्री पे है, ठीक है। और आप देखोगे तो हमने जो टाइम लिया है वो दस बज के पैंतीस मिनट लिया है। इन्होंने कहा है नौ से दस के बीच में, तो इसे हम नौ कर देते हैं, नौ पैंतीस, एक घंटे का अंतर ले रहे हैं। पहले राशि परिवर्तन नहीं होना चाहिए। अब देखो आप नौ से दस में राशि परिवर्तन होने के चांसेस हैं क्योंकि नौ डिग्री बस बचा हुआ है। अब इसको भी चेक कर लेते हैं। नौ से दस के बीच में उन्होंने कहा है, तो अब देखेंगे हम नौ बजे का, नौ बजे के चार्ट पे चेक कर लेंगे। नौ बजे देखेंगे तो इनका राशि जो है आठ नंबर है, वृश्चिक है। और अगर यही हम दस बजे देखेंगे, नौ से दस इन्होंने कहा था, तो दस बजे अगर देखते हैं तो भी आठ नंबर ही है, है ना। यानी कि दस बजे बहुत अच्छा चार्ट बन रहा है क्योंकि यहाँ पे आप देखो डिग्री बहुत अच्छी हो जा रही है। तो हम एक काम करते हैं, इनको नाइन थर्टी कर देते हैं। चलिए देखिए अब इस चार्ट को हम लोग आपको समझाते हैं। ये आपका हो गया, नौ से दस के बीच में अगर रहेगा तो भी आपका वृश्चिक ही आएगा, ठीक है। ये कब इसमें क्या हम नहीं बता पाएंगे अगर टाइम करेक्शन ऐसा हो तो ध्यान रखेंगे, हर बार हर लोगों के लिए बता रहे हैं ये। जब टाइम में ऐसे अंतर आता है तो उनके इंसिडेंट, कोई भी एक्सीडेंट इंसिडेंट, जैसे मान लो कि हमसे ये पूछे कि एग्जैक्ट टाइम क्या होगा इनके शादी का, तो वो नहीं पता चल पाएगा क्योंकि यहाँ पे जो चंद्रमा है उसकी हमेशा नक्षत्र बदल जाया करेगी, ठीक है। समय का सबसे अच्छा अगर टाइम एक्यूरेट होता है तो नक्षत्र बहुत अच्छे मिलते हैं, नक्षत्र से सारे प्रिडिक्शन होते हैं, ठीक है, चंद्रमा का नक्षत्र। आइए एक बार देखते हैं, यहाँ पे इनके चार्ट को समझा जाएगा। फर्स्ट हाउस में आठ नंबर लिखा हुआ है, यहाँ इसको फर्स्ट हाउस बोलते हैं, ठीक है, फर्स्ट हाउस। जब फर्स्ट हाउस बोलेंगे इसको सेकंड हाउस बोलेंगे, ठीक है, ऐसे इसको थर्ड बोलेंगे, ठीक है। तो ये फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फिर ये फोर्थ, ये फाइव, ये सिक्स, ये सेवन, ऐसे ही चलता है, ठीक है। आप देखेंगे तो चार्ट ऐसे ही मूव करता हुआ दिखेगा हमेशा।
देखिए नंबर भी लिखा है ना आठ नौ दस, क्योंकि इधर ही मूव करेगा। बस ये है कि इसको फिक्स माना जाता है कि ये फर्स्ट हाउस ही है, उसके बाद ये सेकंड हो जाएगा, ये तीन हो जाएगा। अब ये फर्स्ट हाउस में आठवें नंबर की राशि है, ठीक है, तो फर्स्ट हाउस में आठवें नंबर की <clears throat> राशि है। अब हम देखेंगे क्या फर्स्ट हाउस पे कोई और प्लेनेट भी देख रहा है या प्लेनेट है। जैसे यहाँ शुक्र बैठा हुआ है तो ये आपके ऐसे गिनते हुए जब आओगे तो ये दसवें नंबर का हाउस होगा, ये हाउस जो होगा वे दसवें नंबर का होगा। और कहेंगे क्या दसवें नंबर में पाँचवें नंबर की राशि और शुक्र बैठे हुए हैं, ठीक है, ये ऐसे बोलते हैं। तो फर्स्ट हाउस में हमारे आठवें नंबर की राशि है। अब हम चेक करते हैं कि यहाँ कोई और प्लेनेट देख रहा है कि नहीं, तो शनि की दृष्टि आएगी यहाँ पे। कैसे आएगी? शनि की तीन दृष्टि होती है, हमने बताया था इससे पहले भी। शनि तीसरे नंबर पे, सातवें नंबर पे और दसवें नंबर पे देखते हैं। तो जहाँ बैठे रहेंगे वहाँ के अलावा तीसरे नंबर पे कैसे गए हम लोग, एक दो और तीन, ठीक है, फर्स्ट यहाँ सेकंड यहाँ थर्ड, जैसे जैसे मूव करते हैं वैसे सेम तरीके से मूव करेंगे। यहाँ से आएंगे, तीसरी दृष्टि यहाँ पे आ जाएगी, सातवीं दृष्टि यहाँ आ जाएगी और दसवीं दृष्टि यहाँ आ जाएगी, ठीक है। तो ऐसे देखा जाता है दृष्टि। चलिए तो अब हम देखेंगे कि इस पे किसके किसके दृष्टि है। तो हम कह रहे हैं शनि की दृष्टि है, उसके अलावा किसी और की दृष्टि है क्या, वो भी चेक कर लीजिए। तो नहीं, किसी और की दृष्टि नहीं है। फर्स्ट हाउस में शनि की दृष्टि हो अगर, तो नॉर्मली इनके और इनके हस्बैंड में अंतर देखने को मिलता है, ठीक है। और मैरिज में कभी-कभी ये डिले भी करवाते हैं, अगर यहाँ आ गए तो डेफिनेटली करवा देंगे या कुछ अंतर करे, ज़्यादा बड़ा अंतर क्रिएट करवा देंगे। अभी इनकी दसवीं दृष्टि है। <clears throat> एक चीज़ जो होगा इनको कि ये लोग, ये जो होंगे ये सच बोलने बोलने वाले होंगे, मुंह पे लोगों को सच बोल देंगे, क्योंकि शनि की दृष्टि आ गई है। शनि को ये पसंद होता है, ठीक है। तो यहाँ शनि की दृष्टि आ गई है लगन पे। अब ये एक है चीज़ आपके में आदत होगी। उसके अलावा मेहनती बना देंगे, ठीक है। शुक्र का यहाँ होना मेहनत कम कर देगा, लेकिन शनि का यहाँ देखना आपके लाइफ में मेहनत, मतलब आप चाहो ना चाहो मेहनत आ जाएगा, ठीक है। ये होता है कि आप कैसे हैं। यहाँ पे शुक्र होने का मतलब है कि आप बहुत मेहनती नहीं हैं, ये लग्जरी पसंद करते हैं, ठीक है, शुक्र। और ये आपके मेहनत के घर में है, तो मेहनत के घर में भी कोई राजा से मेहनत तो नहीं करवा पाएगा ना, ये वो वाली हालत है। शुक्र आके बैठ गए आपके मेहनत वाले घर में। डिग्री का हमेशा ध्यान दिया जाता है, डिग्री बहुत इंपॉर्टेंट होता है, वो आपके स्टेबिलिटी अनस्टेबिलिटी को बताता है। जैसे एक बहुत अच्छी चीज़ आपको देखने को मिलेगी कि सूर्य यहाँ देख रहे हैं और गुरु यहाँ पे हैं। ये गवर्नमेंट जॉब के लिए बहुत अच्छा चार्ट कहलाएगा गवर्नमेंट जॉब के लिए, लेकिन ये गवर्नमेंट जॉब लिए नहीं होंगे, अगर लिए होंगे तो बहुत बहुत मतलब कोई गाइड पे, किसी की गाइडेंस पे, किसी की मेहनत से या किसी की आ, कह सकते हैं ना बहुत अच्छा टाइम आया होगा तब। जैसे एक एक आपको एग्जांपल दे दे रहे हैं, ये घर होता है आपके जॉब का, इसमें सूर्य देख रहे हैं, लेकिन सूर्य नीच के हैं, ये एक सबसे बड़ी खराबी हो गई है इनकी। सूर्य खराब हो गए हैं, नीच के हो गए हैं। और केवल इसी में नहीं, सूर्य इनके नौमास में भी, यानी यहाँ देखेंगे ये आपका दूसरा चार्ट होता है, यहाँ नौमास लिखा है, यह लग्न लिखा है। तो नौमास में भी देखेंगे तो सूर्य सात नंबर पे है, सूर्य सात नंबर पे नीच के होते हैं, ठीक है। दस नंबर पे मंगल जो होते हैं वो उच्च के होते हैं, ठीक है। उच्च के मंगल हैं, नीच आपके सूर्य हैं। ये आपको प्रभाव देखने को मिलेगा लग्न में भी। अब हम लग्न में आ गए हैं, तो लग्न में हम देख रहे हैं सूर्य नीच के हैं, तो सूर्य हमेशा अब इनका नीच का रहेगा, यानी इनको अपने कार्य क्षेत्र में, यानी कह सकते हैं मेहनत में कमी दिख रही है। क्लियर सी बात है कि ये मेहनती नहीं है, यानी गवर्नमेंट जॉब ये लेने नहीं देंगे, ठीक है। अब मेहनती नहीं है, टाइम टेबल नहीं फॉलो कर पा रहे हैं, है ना, सेल्फ रिस्पेक्ट, सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी आ गई है, कॉन्फिडेंस की, सेल्फ कॉन्फिडेंस की यहाँ कमी आ रही है। क्यों? क्योंकि सूर्य खराब है। सबसे पहला काम आपको यही करना होगा कि आपको सूर्य का बीज मंत्र पढ़ना होगा। पिता को प्रॉब्लम है ना, ये सारी चीज़ें यहाँ से देखने को आपको मिलेगी। और ये झूठा अहंकार भी देता है। अब देखोगे आप एक चीज़, सूर्य जो है ना मंगल के साथ बैठा है, तो ये जिद के साथ, जिद के साथ गुस्सा देता है, जिद के साथ। आप मांगलिक हैं, आप मांगलिक हैं, ये आपको पता होगा, नहीं पता होगा तो अभी आप जान जाओ, आप मांगलिक हैं। और ये जिद के साथ गुस्सा देगा, मतलब आपका नेचर ऐसा होगा, किसी किसी बातों पे आप जिद पे अड़ जाते होगे और आपके, आपसे बात करते हुए पता चल जाएगा कि ये इसका प्रभाव पड़ रहा है। बुध, मंगल और केतु, देखिए एक चीज़ और बता दें, मंगल केतु ऑलरेडी आपके में गुस्सा है और मंगल केतु साथ आ जाने की वजह से ये गुस्सा ज़्यादा बना देते हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे कि आपके पास जिद के साथ गुस्सा है, ये वो जगह है जहाँ पे मंगल हो अगर तो मांगलिक हो जाते हैं लोग। तो यहाँ आपके मंगल हैं और ये बारहवां घर है। फर्स्ट हाउस में हमने बताया आठ नंबर लिखा है, ये मंगल का इफेक्ट है, मंगल की राशि होती है ये आठ नंबर। आठ नंबर और एक नंबर मंगल का होता है और यहाँ से मंगल इसको देख भी रहा है, सूर्य भी देख रहा है। मंगल आपको जॉब दिला सकता है, ठीक है, मंगल आपको जॉब दिला सकता है, सूर्य आपको जॉब नहीं दिलाएंगे। इनका अगर आप बीज मंत्र पढ़ोगे तो आपको गवर्नमेंट जॉब मिल जाएगा। इनका बीज मंत्र पढ़ के अगर आप अच्छे से तैयारी करते हो, जो कि थोड़ा सा यहाँ मुश्किल दिखा रहा है, लेकिन अगर आप मेहनत करोगे तो गवर्नमेंट जॉब मिल जाएगा आपको, ठीक है। गवर्नमेंट जॉब की अच्छे अच्छे संकेत हैं आपकी कुंडली में, बस आपका कर्म नहीं बहुत बढ़िया दिखा रहा है इसमें। तो मेहनत करिए, मेहनत करने की ज़रूरत है आपको, क्योंकि यहाँ शुक्र बैठे हैं बहुत अच्छे कंडीशन में, पंद्रह डिग्री है ना, तो इस केस में ये बहुत पावरफुल हो गया है यहाँ पे। चलिए और अभी एक चीज़ और देख लेते हैं, सेकेंड हाउस में चंद्रमा है, ये बहुत अच्छी बात हो गई है। प्लस उसको गुरु भी देख रहे हैं और राहु देख ले रहे हैं। ये थोड़ा ख़राब हो गया कि राहु देख लिए, नहीं तो अभी तक ये बहुत अच्छा था। रीज़न है कि इससे क्या होता है, आवाज़ प्यारा हो जाता है, ठीक है।
यहाँ क्या होता है, जब चंद्रमा हो तो इस जगह पे अगर चंद्रमा हो तो वाणी, आवाज़ बहुत अच्छी रहती है, प्यारी रहती है ऐसे केस में। लेकिन अगर राहु देख देता है तो ये लोगों की बातों को काट के अपनी बात रखते हैं। तो ऑलरेडी शनि लगन में देख रहे हैं आप, गुस्से वाले हो पता चल रहा है, फिर यहाँ पे अगर राहु देख देगा तो इसका मतलब आप, आप थोड़ा सा ना लोगों को आपका बिहेवियर नहीं अच्छा लगेगा। क्यों? क्योंकि आप लोगों की बातों को बीच में काट दोगे और गुस्सा दिखा दोगे। यहाँ पे आपको दिख रहा है ना, और गुस्सा दिखाओगे क्यों? क्योंकि शनि क्या है, आपको गलत सुनने समझने नहीं देता है, तो आप तुरंत मुंह पे ही बोल दोगे उसको, है ना, जो भी रहेगा। तो ये एक अच्छा बिहेवियर नहीं माना गया है। लेकिन चंद्रमा इस पे बहुत अच्छा कंट्रोल करेंगे और गुरु आपको बहुत हेल्प करेंगे। जब आप बातें करोगे तो अच्छी बात करोगे, सुनने में अच्छा लगेगा। लेकिन अगर राहु एक्टिव हुआ तो फिर वही चीज़ बुरी तरीके से कहेगा, ठीक है। राहु और शनि जब एक साथ एक्टिव होंगे तो अच्छा नहीं लगेगा, आपकी बातें लोगों को बुरा लगेंगी, ठीक है। सेम अगर हम इस घर में देखें, हाँ एक और चीज़ है, इसी घर से हम लोग ये भी चेक करते हैं कि पैसे, पैसे आप सेव कर पाओगे कि नहीं, सेव्ड money रहेगा कि नहीं। तो देखिए ये सारे लोग अच्छे हैं पैसे जमा करने के मामले में, ठीक है, सब लोग अच्छे हैं। बस राहु के साथ दिक्कत है, ये पैसे खर्चीला होता है ये, तो पैसे अकाउंट से खर्चा करवा देता है राहु, ठीक है। तो ये दिखा रहा है कि आप पैसे तो इकट्ठा कर रहे हो लेकिन खर्चे हो जा रहे हैं राहु की वजह से, ठीक है। इसके अलावा हम आपका अगर income को देखें, यहाँ बुध बैठा हुआ है, बुध बैठा हुआ है। अगर हम income को देखें तो एक घर पीछे आके बैठा हुआ है बारहवें घर में। बारहवें घर को बहुत अच्छा नहीं माना गया है, यानी यहाँ से कहा जाता है income जो होगी आपको सेटिस्फाई नहीं कर पा रही है, बट फिर भी अभी अच्छा कहेंगे इसको कि अभी अच्छा है income, क्योंकि बुध इसके लिए अच्छे होते हैं। बिजनेस करेंगे आप तो ज़्यादा चलेगा आपका, जॉब में चांसेस ये राहु की वजह से ख़राब हुआ है, ठीक है, राहु की वजह से जॉब में थोड़ा ख़राबी दिखा रहा है। चलिए ये अनस्टेबिलिटी दिखा रहा है यहाँ जॉब में राहु की वजह से। लेकिन अगर आप गवर्नमेंट जॉब लेते हो तो फिर राहु इतना इफेक्टिव नहीं रह जाता है, थोड़ा कहा सुनी होगा लेकिन मैनेज हो जाएगा। और सूर्य का जब सूर्य जब ख़राब होते हैं तो दो ही चीज़ करवाते हैं, या तो बिजनेस की तरफ लेके जाएंगे या तो गवर्नमेंट जॉब में लेके जाते हैं। गवर्नमेंट जॉब में मेहनत करवाते हैं क्योंकि ख़राब है तो इस वजह से मेहनत हो जाती है, नहीं तो आपका बिजनेस चलेगा क्योंकि यहाँ पे खुद सूर्य आके बैठे हैं। लेकिन दोनों ही केस में एक चीज़ दिख रही है कि आप मेहनत नहीं कर रहे हो उतना जितना कहना करना चाहिए, ठीक है। तो मेहनत ज़्यादा करिए, अगर कोई काम आपके पास आ रहा है तो उसे तुरंत करिए, इस चीज़ का ध्यान रखें, क्योंकि यहाँ से दिखाएगा अगर बिजनेस चल गया आपके पास तो आपके पास पैसा भी आएगा। थोड़ा राहु की वजह से दिक्कत तो होगी लेकिन आप पैसा कमाओगे, ये चीज़ सही रहेगा। अब देखिए अगर भाग्य की बात करें तो भाग्य का कनेक्शन भी धन से बना हुआ है, तो यानी कि आपको पैसे तो आ जाएंगे आपकी लाइफ में, नो डाउट, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है।
ऐसे तीसरे घर में देखेंगे तो मंगल की दृष्टि बन रही है आपके, ये एक बहुत अच्छी पार्ट हो गई, क्योंकि इस घर में हमको ब्रेवरी चाहिए होता है। ब्रेव होने के लिए आपको एक गर्म ग्रह चाहिए होता है। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि 10 नंबर यानी शनि की राशि है और मंगल की दृष्टि है, ये एक अच्छा इंडिकेशन आपको मिल रहा है ब्रेव होने के केस में। और यही सेम चीज़ अगर देखेंगे आपके भाइयों में तो कहा सुनी थोड़ी बहुत हो सकती है, सिबलिंग्स के साथ कहा सुनी हो सकती है। चौथे घर में शनि का होना का जैसे हमने कहा कि मेहनत होता है, तो ये खुशियों का घर है, खुशियों के घर में शनि आ गए हैं तो अब ये खुशियों में भी मेहनत करवाएंगे। उसके अलावा यहाँ पे केतु की भी दृष्टि है, केतु की है, शुक्र की है और शनि खुद बैठे हैं, शनि की राशि है। तो केतु की दृष्टि और शनि का होना, ये दोनों चीज़ें बता रहा है कि आपके लाइफ में जो खुशियों की बात करें तो उसमें आपको कमी देखने को मिलेगी, लेकिन शुक्र उसी चीज़ को फिल करेगा। शुक्र इन सब चीज़ लग्जरियस लाइफ के लिए, यहाँ की खुशियों के लिए अच्छे होते हैं, लेकिन इसके उलट आपके केतु और शनि नहीं अच्छे होते हैं। तो केतु क्या दिखा रहा है यहाँ पे कि किसी चीज़ की मिसिंग प्रॉपर्टी दिखा रहा है, मतलब कोई चीज़ जो है जो आप मिस कर रहे हो अपने। ये मम्मी का भी घर होता है, प्रॉपर्टी का भी घर होता है। हो सकता है आप घर बनवाना चाहते हो क्योंकि प्रॉपर्टी में काउंट किया जाता है उसको, गाड़ी लेना चाहते हो या कुछ भी, तो वो केतु के देखने की वजह से आपके पास उसकी मिसिंग दिखा रहा है कि आप उसको मिस कर रहे हो। अब यहाँ से जो शुक्र है वो इसको आपको पूरा करेगा, देर से करेगा लेकिन करेगा, क्योंकि केतु भी अपना असर दिखाएंगे ही दिखाएंगे, तो करेगा लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा। शनि का होना यहाँ पे प्रॉपर्टी के लिए अच्छा है, खुशियों के लिए अच्छा नहीं है, मम्मी के लिए अच्छा नहीं है। जैसे प्रॉपर्टी के लिए कैसे अच्छा है, ये आप कह रहे हैं ये कि आप घर लोगे, ठीक है, फ्लैट ले सकते हैं, घर ले सकते हैं, ज़मीन ले सकते हैं, ये शनि अगर यहाँ रहा तो ठीक है। बस यहाँ केतु किसी भी मामले में, चाहे वो प्रॉपर्टी हो, मम्मी हो या खुशी हो, तीनों ही में कमी दिखाएगा केतु। तो ये तीनों ही में कमी करेगा, लेकिन ये ज़मीन के लिए हाँ कह देंगे। ज़मीन और घर के लिए शनि यहाँ पे अच्छा दिखाता है, और शुक्र भी देख ले तो ज़रूर कंफर्म हो जाता है कि हाँ बिल्कुल होगा ही होगा। केतु अब बस लेट करेंगे, ठीक है, ये चीज़ आप समझे। आपकी मम्मी की तबीयत के बारे में ज़रूर ध्यान दें और बताएं हमें कि क्या है, क्योंकि यहाँ रहना मम्मी आपके मम्मी को लो ब्लड प्रेशर भी दे सकता है, ठीक है। और केतु की दृष्टि होने से कोई एक कमी है जो आप पता आप फील करोगे अपनी मम्मी के बारे में, ठीक है। अब ये पांचवें घर में बात करते हैं, ये क्या होता है, लव का होता है, आपके प्यार, आपकी ज़िंदगी में प्यार का होता है। और इसके स्वामी है गुरु, वो आके बैठ गए हैं आपके रोग भाव में। एक चीज़ तो आपको यहाँ से देखने को मिलेगी कि आपके पेट में प्रॉब्लम ये दिखा रहा है, कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन पेट से रिलेटेड है क्योंकि गुरु हैं। तो जैसे आपके जो लीवर होता है, फैटी लीवर हो जाना, पेट में पथरी बन जाना और गैस बहुत बनना, है ना, ये सारी चीज़ें किसके होते हैं? गुरु के होते हैं और वो यहीं आके बैठे भी हुए हैं, राहु के साथ भी हैं। तो इस चीज़ से थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा। आपका जो रोग भाव है ना, ये काफ़ी एक्टिव है। रोग भाव और बारहवां घर दोनों बहुत एक्टिव है, तो रोग के लिए आपको टेंशन की बात है। और प्लस आपका चंद्रमा भी पाया बोलते हैं, चंद्रमा जब इन घर में, इस घर में, इस घर में और इस घर में हो तो पाया कमज़ोर हो जाती है। पाया कमज़ोर होने का मतलब है जल्दी जल्दी तबीयत ख़राब होना। अब यहाँ से कह रहा है कि एक सूर्य जो है जो ख़राब है, इनकी भी दृष्टि बनी हुई है, बुध की बनी हुई है, मंगल की बनी हुई है और गुरु भी है और राहु भी है। अब इतना सब प्लेनेट है तो आपके पास बहुत सारे बीमारियों के कारण बन जा रहे हैं ये, ठीक है, बहुत सारी बीमारियों के। इसलिए आपको फिर से हम कह रहे हैं एक्टिव होना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप एक्टिव नहीं होंगे, फिजिकली एक्टिव नहीं होंगे, तो ये सारी बीमारियां और तेज़ी से और जल्दी धर लेंगी। सबसे इम्पोर्टेंट आपके दसवें घर को अच्छा करना, और हमने बोला सूर्य का, यानी जो सूर्य नीच के हुए हैं, इनका बीज मंत्र पढ़िए, इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है आपको, क्योंकि यहाँ रोग में भी दिक्कत है, जॉब में भी दिक्कत है, ठीक है। अगर हम बात करेंगे तो सातवें घर की, जो कि आपके मैरिड लाइफ की होती है, यहाँ क्या क्या, यहाँ पे आप एक चीज़ और देखोगे, यहाँ शनि की भी दृष्टि आ रही है, यानी आपके रोग भाव में कोर्ट कचहरी रोग है ना, एक्सीडेंट, इन सब के चीज़ों में बहुत ज़्यादा एक्टिविटी दिख रही है। इस वजह से थोड़ा बहुत समझदारी से काम करें, फिज़िकल एक्टिविटी बढ़ा दे, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि सूर्य नीच के होके देखेंगे अगर तो ये आपके ब्लड में भी फैट जनरेट कर देंगे गुरु के साथ मिलके, जो हार्ट के लिए अच्छा नहीं होता है। इसके लिए लो ब्लड प्रेशर भी यहाँ पे दिखा दे रहा है मंगल की वजह से, तो मम्मी को भी आपको दिखा रहा है, तो थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़रूरत है इसका, बहुत ज़्यादा ध्यान रखिए। सप्तम की बात कर रहे थे हम, आपके हस्बैंड वाले घर की बात कर रहे थे, तो यहाँ पे भी मंगल की दृष्टि बनी हुई है और कोई नहीं देख रहा, नहीं देख रहा, तो यानी मंगल की दृष्टि है, थोड़ा कहा सुनी तो यहाँ दिखा रहा है आपके मैरिड लाइफ में, इसको चेक कर लेते हैं कैसा रहेगा। तो देखिए फर्स्ट हाउस में जब नौमास जो होता है मैरिड लाइफ को बताता है, तो फर्स्ट हाउस में जब गुरु बैठेंगे ये एक बहुत अच्छा इंडिकेशन होता है, ठीक है, बहुत अच्छी बात होती है। अब यहाँ पे देख लीजिए जरा, इसको कोई और तो नहीं देख रहा, नहीं देख रहे हैं, ठीक है। ये एक बहुत अच्छा इंडिकेशन है, ये मैरि-, मैरिज लाइफ को आपके चलने देगा, मतलब टूटने नहीं देते हैं नॉर्मली, ठीक है। गुरु, ये एक बहुत अच्छा इंडिकेशन है। इसके अलावा हम सुख भाव को देख लेते हैं ज़रा कि सुख भाव आपकी मैरिड लाइफ में सुख कैसा है। तो इसके स्वामी है गुरु जो जाके लगन में बैठे हैं, चलिए बहुत अच्छी बात है। इसको कोई और देख रहा है क्या? तो चंद्रमा देखना सुख में वृद्धि करता है। राहु का देखना कलह करता है, मतलब कोई ना कोई झगड़े हो जाते हैं। ये एक चीज़ यहाँ से राहु के अगर दृष्टि बन जाए सुख में तो ये सडन झगड़े को भी दिखाते हैं, झगड़े को शो करेंगे, ठीक है। बाकी कोई और प्लेनेट नहीं देख रहा है, इसलिए बहुत अच्छा इंडिकेशन है। ये कभी-कभी ही काम करते हैं, मंगल लगातार, लेकिन राहु कभी-कभी काम करते हैं। अगर यही देखेंगे सातवें घर को तो यहाँ बारह नंबर है, ये भी गुरु की राशि है और गुरु भी देख रहे हैं इसको। इसके अलावा कोई देख रहा है क्या? नहीं देख रहे हैं, यानी आपके मैरिड लाइफ में दिक्कत नहीं होने देंगे, चलेगा। थोड़ा बहुत तो सब जगह रहता है, उससे कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, बहुत अच्छी बात है। अब यहाँ पे देखेंगे, देखो एक चीज़ और ध्यान रखना कि जब सूर्य नीच के होते हैं तो ये दिवा स्वप्न भी बहुत दिखाते हैं, इसका भी ध्यान रखेंगे आप। ये सपने बहुत दिखाता है, दिवा स्वप्न दिखाता है, इससे आपको थोड़ा सा बच के भी रहना है। पंचम में यानी आपकी जो, उम, ओवरऑल लाइफ में जो रिश्ते हैं उसके प्यार को यहाँ से देखा जाता है। तो ये गुरु की राशि, इसलिए कोई इसमें प्रॉब्लम भी नहीं है, सब कुछ बढ़िया है और इस पे किसी की दृष्टि नहीं आ रही है। बहुत अच्छी बात हो गई, यानी आपके रिश्ते में प्यार भी है, इसका मतलब कि आपकी लाइफ आगे भी बहुत अच्छी रहेगी, कोई घबराने की बात ही नहीं है। और आपके भाग्य का कनेक्शन भी जाके धन भाव से हुआ है, यानी आप पैसे भी कमाओगे, कोई परेशानी की बात नहीं है। बस केतु की वजह से थोड़े खर्चीले हो जाएंगे और ये भी कोई दिक्कत की बात नहीं है, पैसे हैं तो खर्चे भी तो होते ही हैं। सेवेंथ हाउस में जो कि मंगल है देख रहे हैं, बस ये एक थोड़ा सा टेंशन इन्होंने किया इस, क्योंकि आप मांगलिक हैं और आपके हस्बैंड को ये देख दे रहा है, तो थोड़ा सा यही एक दिक्कत करेगा। बाकी सब कुछ बहुत बढ़िया दिखा रहा है इसमें। इवन अगर हम बात करें आपके मेहनत की कि आप कितने मेहनती हैं, तो बस एक यहाँ पे सूर्य नीच होने की वजह से यहाँ से मेहनत को दिक्कत दिखा रहा है आपको। और याद रखें एक और चीज़, जैसे इसको ऐसे भी देखा जाता है, ये आपकी आईज़ है, ठीक है, ये आपके आईज़ है, ये आपका पूरा फेस दिखा देता है, लेकिन ये आपकी आईज़ दिखा देता है। अब यहाँ से आप एक चीज़ देखोगे कि आपकी आंखों को भी ये मंगल और सूर्य मिलके दिक्कत दे सकते हैं, ठीक है। तो अपनी आंखों को ध्यान रखेंगे, ज़्यादा मोबाइल यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि ये बारहवां घर है ना, बारहवें घर से लोग ज़्यादा मोबाइल को यूज़ करते हैं, इंटरनेट के यूज़ यूज़ करते हैं, इन सब चीज़ों को भी थोड़ा सा बचना है आपको। हालांकि इनमें से सिर्फ बुध और शुक्र जब होते हैं यहाँ पे तो वो ज़्यादा बढ़ा देते हैं इस चीज़ को, तो बुध बैठे हुए हैं बचपना देते हैं ये।
इसको थोड़ा सा आप कंट्रोल करेंगे। ऐसे हमने बताया आय के बारे में बताया कि आय भी आपका बेहतर है, कमाएंगे भी आप पैसे, ठीक है। यहाँ से देखेंगे तो आपको केतु का होना यहाँ पे अध्यात्म की ओर लेके जाता है, धार्मिक बनाता है, ठीक है। केतु यहाँ पे होगा तो अध्यात्म की ओर, धार्मिक की ओर, ये सब चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। और अच्छी बात यह है कि इसको गुरु का साथ मिल गया है क्योंकि गुरु देख भी रहे हैं। तो इस केस में क्या होता है, ऑब्वियसली क्लियर सी इंडिकेशन है कि आप धार्मिक रहेंगे और पूजा पाठ पे बहुत ध्यान देंगे, astrology भी समझ में आएगी और कई कोई और बहुत अच्छी चीज़ें गुरु और केतु के संबंध में होती है। आप आ, मतलब कह सकते हो ना कि पैसा कहीं ना कहीं या कोई कर्म या कोई मेहनत या सम्मान देना, ये सब करोगे ही करोगे धर्म के लिए, ये गुरु और केतु की वजह से होता है, ठीक है। बस एक ही आपके चार्ट में डीमेरिट है, वो है सूर्य। तो सूर्य का बीज मंत्र जरूर पढ़ें, क्योंकि ये नहीं तो आपको इधर उधर के सपने भी दिखाएगा, बिजनेस भी करवाएगा और लॉस भी करवा देगा, ठीक है। तो इसके लिए थोड़ा सा इसका इंडिकेशन है जो ये, उसको आप क्लियर से समझें और करें। अब गवर्नमेंट जॉब के लिए है तो गवर्नमेंट जॉब का भाई ये तो बहुत अच्छी चीज़ है, अगर आप गवर्नमेंट जॉब ले लेते हैं अपने मेहनत करके ठीक से, क्योंकि मेहनत नहीं करने दे रहे हैं, यहाँ से आपको अच्छा रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है इस घर से, तो इसको ठीक करें और मेहनत करें तो आपको गवर्नमेंट जॉब मिल जाएगा। बाकी क्योंकि आपकी सारी चीज़ें बहुत अच्छी हैं, कोई इसमें खराबी नहीं है। अभी की बात कर लेंगे अगर हम गोचर की, तो गोचर जो होता है वो अभी का होता है, इस समय क्या चल रहा है आपकी लाइफ में ये देखा जाता है। देखो मंगल आ गए हैं बारहवें घर में, जैसे कि आपके birth time में भी थे, तो अब आपको ज़्यादा ध्यान रखना होगा किस किस चीज़ों का। मंगल भी आ गए हैं और सूर्य भी आ गए हैं नीच के होके, तो अब इस समय भी आपकी सारी ख्याल आना, भावनाएं बढ़ जाना कि बिजनेस का मन करना, बहुत पैसे का मन करना, ये सारी चीज़ें कौन देगा? सूर्य का देगा, सूर्य कर देगा, क्योंकि नीच है ना तो उड़ाते हैं वो थोड़ा, ठीक है। अब बारहवें घर में क्या होता है, ये आपको जो ना है बारहवें घर से आपको क्षति होती है आपके हेल्थ की, ठीक है, ये चीज़ का ध्यान रखेंगे। अब यहाँ से जो मंगल, सूर्य मंगल और सूर्य मंगल स्पेशली यहाँ देखेंगे राहु होने की वजह से अभी राइट नाउ ये आपके birth time ही चल रहा है इस समय, तभी ये सारे प्लेनेट ऐसे आ गए हैं। बहुत कम देखने को मिलता है कि एज इट इज़ सारे प्लेनेट आपके आ गए हैं, बहुत बढ़िया। देखिए वीनस भी अपनी जगह पे आ गए हैं, बाकी मरकरी वर्करी सारे अपनी जगह पे आ गए हैं, चंद्रमा तक अभी अपनी ही जगह पे है, शनि भी अपनी जगह पे है, बहुत बढ़िया। समझ नहीं रहे आप, रुकिए हम दिखाते हैं। लग्न में देखिए सारे प्लैनेट्स कहाँ हैं, है ना।
यहीं पे है सारे, जहाँ जहाँ पे अभी दिख रहे हैं। अब सेम हम आपका गोचर निकाल रहे हैं। गोचर क्या होता है कि अभी कौन कौन से प्लेनेट कहाँ हैं इस समय, ठीक है, उसको निकालते हैं। तो आप देखोगे कि आपके में सेम दिखा रहा है, एज इट इज़ दिखा रहा है ना, शनि भी। तो बर्थ मंथ भी आपका आ गया होगा, बर्थ मंथ आता है तो सूर्य अपनी जगह पे आते हैं। बहुत बढ़िया, ठीक है, चलिए अच्छी बात है ये। तो अभी आपके लिए ये बहुत इम्पोर्टेंट टाइम चल रहा है, ये आपकी लाइफ में एक मेजर चेंज भी लाएंगे। और शुक्र का यहाँ होना आपको थोड़ा और आराम पसंद बनाएगा और लग्जरियस लाइफ की कामना करेगा। सूर्य का यहाँ आ जाना, सूर्य का फिर से नीच का हो जाना, आपको थोड़ा ध्यान रखने की ज़रूरत है, क्योंकि ये कलह झगड़े और एक्सीडेंट करवा सकते हैं, छोटे मोटे एक्सीडेंट होने के चांसेस बना दिए हैं। और मंगल का यहाँ हो जाना इस समय वही एक्सीडेंट को बढ़ावा देते हैं, सेपरेटिव टेंडेंसी भी दे देंगे यहाँ पे, मतलब आपको ना बहुत सामाजिक होने का मन नहीं करेगा मंगल की वजह से, ठीक है, यहाँ पे। लेकिन केतु है ये और आपको साधु बना देगा, तो मंगल और साधु, मंगल और केतु मिलके आपको थोड़ा और साध्विक प्रवृत्ति यहाँ से दे देंगे, बहुत घुलने मिलने का इस बीच मन नहीं करेगा आपको। ये अभी अब जो हम बता रहे हैं ये सब इस बीच के लिए बता रहे हैं। अभी अक्टूबर के बाद यहाँ से ये हट जाएंगे, केतु और राहु हट जाएंगे अक्टूबर के बाद, तो ये यहाँ चले जाएंगे, ये यहाँ आ जाएंगे, ठीक है। ये राहु जो है ना वो ये उल्टा घूमते हैं, तो ये आ जाएंगे अब यहाँ पे, ठीक है, और ये आ जाएंगे यहाँ पे। अब इस केस में क्या होगा, यहाँ से गुरु फ्री हो जाएंगे, गुरु के साथ राहु रहेंगे, गुरु बहुत अच्छे प्लेनेट है, उनके साथ राहु रहते तो अच्छा काम नहीं कर पाते। तो अब जब ये फ्री हो जाएंगे तो यहाँ से इनकी दृष्टि आएगी यहाँ पे आपके कर्म पे, तो और अच्छी बात है, कर्म में सुधार होगा आपका। वैसे भी आपने चार्ट अपने समझ लिया है तो अब आपके कर्म में सुधार होना ही होना है, ठीक है। जब गुरु यहाँ आ जाएंगे नेक्स्ट ईयर 2024 में, तो आपके घर में कोई शुभ कार्य होगा 2024 में, ठीक है, कोई ना कोई शुभ कार्य होगा। ओवरऑल कहेंगे तो सब कुछ बहुत अच्छा है। शनि का यहाँ आना मेहनत को बढ़ावा देने के लिए इंडिकेशन है, तो मेहनत करिए और बाकी सब बहुत बढ़िया है, कोई घबराने की बात नहीं है आपके, ठीक है। मंगल की दृष्टि जहाँ जहाँ पड़ेगी, 2 2 4 यहाँ पड़ेगी, फिर 7 पे और फिर एक 8 पे पड़ती है, यहाँ इन दो जगहों पे पड़ती है मंगल की दृष्टि। तो ये तो आपके पुरुषार्थ मतलब ब्रेव कितने हैं यहाँ से देख ली जाती है, तो ये बहुत अच्छा टाइम है आपको ब्रेव बना के रखेगा। लेकिन हाँ, एक चीज़ बहुत ध्यान देने वाली बात है, आप ध्यान भी दीजिएगा कि सूर्य जब ख़राब होते हैं तो ये सारी चीज़ें वो निगेटिव वे में भी करवा सकते हैं। एक तो कॉन्फिडेंस को तोड़ते हैं, सूर्य जो होते हैं वो कॉन्फिडेंस को तोड़ते हैं और ये आपकी आत्मा होती है, तो वो गलत चीज़ों में भी लेके जा सकती है आपको, ठीक है। इस चीज़ से आप बचिएगा, ठीक है, इस चीज़ से आपको बचना है। ओवरऑल ही हम एक अच्छा इंडिकेशन मानेंगे, सब कुछ बहुत बढ़िया दिख रहा है आपके चार्ट में और आगे आपका भाग्य भी अच्छा रहेगा। आइए एक नेक्स्ट चार्ट देख लेते हैं।